हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीओडी कंप्लीट डिटेल्स, यानी कि टूर ऑफ ड्यूटी जो मिशन यानी कि अग्निपथ स्कीम के तहत लॉन्च किया गया है। तो क्या रहने वाला है टूर ऑफ ड्यूटी, सही या गलत? बड़े सारे कैंडिडेट्स को इसका डाउट है कि चार साल बाद वापिस पैंतालीस हज़ार सोल्जर इसमें जो रिक्रूट किए जाएंगे एक ईयर में, और जो भर्ती टेन्योर रहेगा वो नाइन्टी डेज़ का आपका रहेगा। तो कंप्लीट डिटेल आपसे बात करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Jobs update, educational update, exam update all over India आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले हम इसकी बात करें जो अग्निपथ स्कीम है, अग्निपथ स्कीम के तहत आप Agniveer, Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी में जॉब बन सकते हो। एक साल की पैंतालीस हज़ार जो वैकेंसी है वो आएगी, जिसमें से ग्यारह हज़ार दो सौ पचास जो permanent होंगे, बाकी पचहत्तर प्रतिशत को रिटायर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जो रिटायर होंगे वो किस बेस पे होंगे, जो रखे जाएंगे वो किस बेस पे रखे जाएंगे, पे कितना होगा, या आपको जब चार साल बाद वापस भेज दिया जाएगा तो कितने पैसे आपको दिए जाएंगे। तो पूरा कंप्लीट बात इधर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अग्निपथ स्कीम की जो टर्म ऑफ सर्विस है, धीरे धीरे कंप्लीट डिटेल आपको बताएंगे। जो अग्निवीर रहेंगे, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, तीनों में वो रहेंगे जिनका टेन्योर रहेगा आपका चार साल का। ठीक है, सुनो सुनो अंतिम तक, including training period, training period को लगा के यानी कि कंप्लीट चार साल। Agniveer will be meet the medical eligibility condition as applicable to the respective category trade, यानी कि आपको मेडिकल एलिजिबिलिटी कंडीशंस भी फॉलो करनी पड़ेंगी जो ट्रेड के लिए आपके जेन्युइन होंगी। ठीक है, Agniveer will be the given option to opt the enrolment into the regular cadre, उनको रेगुलर होने के लिए भी ऑप्शन जो दिया जाएगा। ठीक है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद बात करें अग्निपथ स्कीम में रहेगा क्या क्या। ठीक है, तो इधर देख सकते हो अग्निपथ स्कीम में रहेगा क्या क्या। बहुत अच्छा स्कीम है। साढ़े सतारह से लेके इक्कीस के बीच अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। बाकी जो एनडीए था, सीडीएस था, एफ कैट था, सीडीएस था, आई नेट था, वो आपके वैसे ही रहेंगे ऑफिसर रिक्रूटमेंट के लिए। Duration of service four year including training period रहेगा। फर्स्ट ईयर सैलरी पैकेज आपका चार पॉइंट सात छः लाख रहेगा और upgradation up to six point nine two lakh approximately जो आपका होगा इन फोर्थ ईयर, चार साल तक आपका हो जाएगा छः पॉइंट बानवे लाख एक साल का। ठीक है, तो जाने कि आपकी पे इधर दौरान इसके इंक्रीज भी होगी, तो फोर्टी थाउजेंड जो मंथली एवरेज लेके आप चल सकते हो वो आपकी स्कीम रहेगी। ठीक है, उसके बाद कंप्लीट सुनिए, पोस्ट रिलीज सेवा निधि पैकेज, जब आपको रिलीज़ किया जाएगा आपको ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपया जो दिया जाएगा जब आप वापस घर आओगे चार साल बाद। अब सुनो अंतिम तक, चार साल बाद वापस कब आएंगे, क्यों आएंगे, कौन आएंगे, कौन रहेंगे, वो मैं अंतिम में कवर करूंगा सब। उसके बाद जो आप देख सकते हो नॉन कंट्रीब्यूटरी इंश्योरेंस कवर, तो इंश्योरेंस कवर कितना होगा आपका, अड़तालीस लाख का इंश्योरेंस कवर जो आपका किया जाएगा। उसके बाद जो अग्निवीर्स रहेंगे उनको स्किल सर्टिफिकेट, यानी कि अगर आप टेंथ पास करके जाओगे आपको ट्वेल्थ भी दे दिया जाएगा, कॉलेज में हो तो आपको कॉलेज सर्टिफिकेट दिया जाएगा, और जो आपके स्किल्स रहेंगे उनके सर्टिफिकेट भी आपको दिए जाएंगे। बहुत ही बढ़िया स्कीम जो लॉन्च की गई है। उसके बाद जहां देख सकते हो, उसके बाद जो नेक्स्ट आपका आ जाएगा टर्मिनल बेनिफिट। टर्मिनल बेनिफिट इसके क्या रहेंगे, तो टर्मिनल बेनिफिट देख सकते हो, each Agniveer to contribute thirty percent monthly package to the individual Agniveer corpus fund. तो थर्टी परसेंट जो आपको अग्निवीर कॉर्पस फंड में जो कंट्रीब्यूट है जो वो करना पड़ेगा। On completion of engagement period one time Sevanidhi package, वो कितना मिलेगा आपको, ग्यारह यानी कि बारह लाख के करीब। Sevanidhi package comprise contribution by Agniveer, interest there on matching contribution from the government. Option for bank loan for Agniveer, Agniveer को बैंक लोन का ऑप्शन भी जो दिया जाएगा। उसके बाद देख सकते हो अग्निपथ स्कीम आप देख सकते हो, इधर क्या रहेगा अग्निपथ स्कीम में आपका, तो पूरा इधर आपको मिल जाएगा। जहाँ देख सकते हो साढ़े सतारह से बीच इक्कीस तक चार साल की ड्यूरेशन, सैलरी तीस से चालीस हज़ार पर मंथ, सेवानिधि पैकेज साढ़े ग्यारह लाख का, नॉन कंट्रीब्यूटरी इंश्योरेंस अड़तालीस लाख का, और स्किल सर्टिफिकेट भी आपको जो दिए जाएंगे, ठीक है। तो जो आपकी ये न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी के तहत हमने बात की, अब मैं बात करूं किसको निकाला जाएगा, यानी कि पच्चीस प्रतिशत को रखा जाएगा, पच्चीस प्रतिशत को रखा जाएगा तो बाकी को निकाला जाएगा। पच्चीस प्रतिशत एक साल में लगेंगे कितने, रिक्रूट कितने होंगे, पैंतालीस हज़ार, एक साल के लगेंगे पैंतालीस हज़ार, जिसके रखे कितने जाएंगे, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास को permanent कर दिया जाएगा, और जो बाकी होंगे उनको घर भेज दिया जाएगा। जो रखे जाएंगे वो किस बेस पे रखे जाएंगे, जो आपका मेरिट बनेगा, ऑल इंडिया मेरिट बनेगा रिटन टेस्ट के बेस पे, जब आप सिलेक्ट होके जाओगे उसका स्कोर और आपकी चार इयर्स की परफॉर्मेंस, चार इयर्स की कितनी अच्छी परफॉर्मेंस आपकी रही है, और जब चार साल के बाद आपका देखा जाएगा कितना स्कोर बन रहा है, रिटर्न में कितना स्कोर था, और चार साल में जो कैंडिडेट पैंतालीस हज़ार में से ग्यारह हज़ार दो सौ पचास तक आएंगे उनको वहाँ पे रखा जाएगा, ठीक है, उनको रखा जाएगा, बाकियों को इस स्कीम के तहत घर जो भेज दिया जाएगा। बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है सभी कैंडिडेट्स के लिए। आप ये मत देखिए कि चार साल के बाद हम क्या करेंगे, निकाला उन्हें जाएगा जो इसके लायक, मतलब उन्हें घर भेजा जाएगा कि जो फुलफिल कंडीशंस नहीं करेंगे, ठीक है। बाकी को उधर रखा जाएगा जो पच्चीस प्रतिशत वहाँ पे ही होंगे, जो कैंडिडेट का स्कोर अच्छा होगा, ठीक है। ये रहेगा आपका सारा का सारा TOD. तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।